सो हेलो एवरीवन, आज से हम लोग देखने वाले FY का business economic का लेक्चर नंबर 1 और बेसिकली ये इंट्रोडक्शन है कि इसके अंदर क्या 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 चीज़ें हम पढ़ने वाले हैं पूरे business economic इस बुक के अंदर। और जो फर्स्ट हमारा टॉपिक भी रहेगा वो भी इस लेक्चर के अंदर कवर करेंगे। तो देखो सबसे पहले सिलेबस के बारे में बात कर लेते हैं कि क्या क्या कंटेंट आपके पेपर में आने वाला है। तो जो बीकॉम वाले हैं उनको सिर्फ 4 यूनिट्स है, मतलब जिसको हम मॉड्यूल भी बोलते हैं। तो देखो यहाँ पे मॉड्यूल लिखा है तो उसको आप यूनिट बोल सकते हो। तो 4 यूनिट्स है जिसके अंदर आपको टोटल 11 चैप्टर्स पढ़ने हैं बीकॉम वालों को। और जो BAF, B M S, B B I, B F M जो है उन कोर्सेज को एक्स्ट्रा और 7 चैप्टर्स पढ़ने हैं। मतलब क्या कि देखो 4 यूनिट्स तक तो आपको पढ़ना ही है, उसके बाद उसके एक्स्ट्रा आपको 7 और चैप्टर्स पढ़ने हैं। मार्केट स्ट्रक्चर और प्राइसिंग मेथड के ऊपर 7 चैप्टर्स है, तो आपको वो 7 चैप्टर्स एक्स्ट्रा पढ़ने हैं। तो कंटेंट सेम है, मतलब बेसिकली पूरा सिलेबस सेम है, बस BAF, B M S और बी बी आई जो है उनको 7 चैप्टर्स एक्स्ट्रा पढ़ने हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पर जो हमारा फर्स्ट मॉड्यूल है इंट्रोडक्शन, उसके अंदर 2 चैप्टर्स है, इंट्रोडक्शन टू business economic और मार्केट डिमांड एंड सप्लाई। और एक और चीज़ भी क्लियर कर देता हूँ, देखो कि जो अलग अलग पब्लिशर्स होते हैं, जैसे विपुल प्रकाशन है और मनन प्रकाशन है, तो दोनों में कंटेंट जो होता है इन्फॉर्मेशन वो सेम रहता है, बस प्रेजेंटेशन थोड़ा सा अलग रहता है या फिर चैप्टर्स के नाम थोड़े डिफरेंट लिखे रहते हैं। जैसे कि विपुल के अंदर लिखा हुआ है कि scope of business economic पहला मतलब जो चैप्टर है, और यहाँ पे इंट्रोडक्शन टू business economic है। तो दोनों का मतलब वही होता है कि स्कोप का भी मतलब वही होता है कि business economic को किस किस तरह से इस्तेमाल किया जाता है। और इंट्रोडक्शन में भी यही देखते हैं कि business economic जो है वो है क्या और इसको किस तरह से इस्तेमाल किया जाता है। तो दोनों का मतलब वही है, बस थोड़ा बहुत प्रेजेंटेशन करने का तरीका अलग होता है। तो अलग अलग पब्लिशर के जो इन्फॉर्मेशन है सब सेम है, बस प्रेजेंटेशन थोड़ी सी अलग रहती है। तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका दूसरा भी अगर मतलब बुक आपके कॉलेज ने प्रीफर किया होगा कि आप विपुल से पढ़िए, तो आप विपुल से भी पढ़ सकते हो, इन्फॉर्मेशन सारी चीज़ें वही है, ठीक है। अब देखो फर्स्ट चैप्टर के अंदर हमको पढ़ना क्या है, इंट्रोडक्शन टू business economic के अंदर। इसको हमको, इसके अंदर हमको ये पढ़ना है कि कैसे economic जो है वो होता है क्या, economic के अंदर हम किस चीज़ की स्टडी करते हैं, business economic क्या होता है, और ऐसी काफ़ी सारी चीज़ें कि business economic को किस चीज़ से इस्तेमाल किया, कैसे इस्तेमाल किया जाता है, बिजनेस एनालिसिस क्या होता है, ये सारी चीज़ें जो है वो हम इस पर्टिकुलर चैप्टर के अंदर पढ़ते हैं। तो देखो economic के अंदर हम ये समझते हैं कि कैसे जो लोग होते हैं वो एक दूसरे की जो चाहते हैं वो पूरी करते हैं। चाहत मतलब वांट मतलब क्या, जो हमारी चाहत होती है, जैसे मुझे गाड़ी चाहिए तो उसकी वो मेरी चाहत है, वांट है मेरी, ठीक है। अब उस वांट को लोग जो है एक दूसरे की वांट्स को पूरी करते हैं। अब आप बोलोगे एक दूसरे की किधर हम इच्छा पूरी करते हैं, कोई मांग रहा है मेरे से गाड़ी तो थोड़ी देता हूँ। अब आ-, आपको समझाता हूँ, देखो जैसे कि अब मुझे गाड़ी चाहिए, ठीक है, बाइक चाहिए मुझे, तो बाइक जो है वो मुझे कंपनी बना कर देती है, मतलब वो मुझे मेरी जो इच्छा है उसे पूरी करने का काम कर रहा है और वो उसकी इच्छा मैं पूरी कर रहा हूँ, मतलब वो पैसे कमाना चाहती है तो मैं उसे पैसे दे रहा हूँ। तो हम एक दूसरे की जो इच्छाएँ है वो कैसे पूरी कर रहे हैं, वो भी कम रिसोर्सेज की मदद से। क्योंकि देखो गाड़ी बनाने के लिए अब जो जो लोहा लकड़ जो जो चाहिए रहता है मशीन जो जो चाहिए रहता है वो बहुत कम है, ठीक है। लोहा हमारे धरती के ऊपर अनलिमिटेड तो है नहीं, तो जितने भी उसके अंदर रिसोर्सेज लगते हैं वो बहुत कम है, पेट्रोल कम है, सारी चीज़ें कम है। और उन कम रिसोर्सेज में भी कैसे हम लोगों की जो इच्छाएं हैं वो पूरी करते हैं, उसी को उसी को स्टडी करता है हमारा economics, समझे। एंड देखो अब आगे क्या लिखा है, देखो प्रोडक्शन जो होता है, मान लो जैसे कि अब हमको केचप बनाना है, ठीक है। अब केचप बनाने के लिए हमें रॉ मटेरियल चाहिए, केच मतलब टमाटर चाहिए रहेगा, मशीन चाहिए रहेगा, मतलब जो जो चीज़ें प्रोडक्ट को बनाने के लिए चाहिए रहेगी तो उस उसे हम रिसोर्सेज कहते हैं। तो प्रोडक्शन करने के लिए रिसोर्सेज चाहिए रहते हैं, ठीक है, मतलब जो प्रोडक्ट को बनाएंगे। अब रिसोर्सेज के हमने चार क्लासेस डिवाइड मतलब मतलब चार ग्रुप्स में डिवाइड किया है। तो सबसे पहला होता है लैंड, मतलब क्या, अब जैसे केचप बनाने के लिए क्या चाहिए रहता है, टमाटर चाहिए रहता है, मतलब मेन वही रहता है इंग्रेडिएंट टमाटर। तब टमाटर चाहिए रहता है तो टमाटर कहाँ मिलेगा, खेत के अंदर मिलेगा, ठीक है। अगर मान लो ऑयल की किसी मतलब कंपनी रहेगी तो वो ज़मीन के अंदर से मिलेगा, कोई मिनरल रहता है जो ज़मीन के अंदर मिलता है तो ज़मीन के अंदर से, मतलब ऐसा कोई भी रॉ मटेरियल जो ज़मीन के अंदर मिलता हो या फिर ज़मीन पे मिलता हो या ज़मीन के ऊपर मिलता हो, यानी कि हवा में मिलता हो, तो ऐसे जो रिसोर्सेस होते हैं उन्हें हम लैंड में गिनते हैं, ठीक है। उसके बाद आता है लेबर। लेबर मतलब जो वर्कर होता है हमारा, जो मजदूर होता है उसे हम कहते हैं। उसके बाद होता है कैपिटल, यानी कि आप देखो वर्कर को हमने ला दिया है टमाटर बना, मतलब टमाटर से केचप बनाने के लिए, तो हाथ से थोड़ी बनाएगा, उसके लिए मशीन लगेंगे, पैसे लगेंगे, तो काफ़ी सारी चीज़ें लगेंगी, इन्वेस्टमेंट लगेगा, तो उसे हम कैपिटल बोलते हैं कि जो इन्वेस्टमेंट होती है उसे। उसके बाद होता है एंटरप्राइज, मतलब कि आप जो ओनर होता है, मेन जो बिजनेस का ओनर होता है, जो ये सारे काम कर रहा होता है, मतलब इन्वेस्टमेंट कर रहा होता है, मजदूर लेके आता है, टमाटर लेके आता है सारे खेतों से, तो उसे हम एंटरप्राइजेस कहते हैं, ठीक है। अब देखो क्योंकि ये जो रिसोर्सेस है वो बहुत ज़्यादा लिमिटेड है, मतलब क्या जैसे अब टमाटर है तो खेत के अंदर अनलिमिटेड थोड़ी टमाटर है, चाहोगे तो एक ही दिन में सारे टमाटर तोड़ के ख़त्म कर सकते हो। तो रिसोर्सेज कम है हमारे पास, अनलिमिटेड नहीं है, लेकिन केचप खाने वाले बहुत सारे हैं, मतलब क्या कि अब लोग जो है वो बहुत सारे हैं जिनको केचप चाहिए, मतलब सबको केचप चाहिए, लेकिन हमारे पास रिसोर्सेज बहुत कम है कि मैं हर एक जो वांट है उसे सेटिस्फाई नहीं कर सकते, कि हर एक को हम केचप नहीं दे सकते, अगर देंगे तो पूरा टमाटर एक ही दिन में ख़त्म हो जाएगा। तो रिसोर्सेज कम है हमारे पास और जो लोगों की इच्छा है वो बहुत ज़्यादा है, तो वो किस तरह से की जा सकती है, वो भी मिनिमम वेस्टेज के साथ में, कि कम से कम वेस्टेज होगी तो ज़्यादा प्रोडक्शन होगा, और ज़्यादा प्रोडक्शन होगा तो मतलब ज़्यादा लोगों तक, ज़्यादा लोगों की जो वांट्स है वो सेटिस्फाई होगी, मतलब ज़्यादा लोगों की इच्छाएँ जो है वो पूरी हो सकती है। उसके बाद देखो अब थर्ड पॉइंट में क्या लिखा है कि उसी का मतलब और एक्सटेंडेड पार्ट लिखा गया है कि देखो अब ये क्योंकि हमारे रिसोर्सेज बहुत कम है, अब ये रिसोर्सेज कम है तो अब जैसे मान लो मेरे पास हज़ार ही रुपये, ठीक है, अब हज़ार रुपये में मैं सोच रहा हूँ कि आज थोड़ा घूमने का मन कर रहा है तो कपड़े खरीद लेते हैं, घूमने जाने गए, ठीक है। अब कपड़े खरीदने का भी मेरा मन है और उसी टाइम मैं रास्ते से जा रहा था तभी देख गया कि अरे ये क्या सस्ते में केक दे रहा है, आधा किलो केक जो है वो सिर्फ दो सौ रुपये में दे रहा है, तो काफ़ी सस्ते में केक भी दे रहा है, तो ये भी देख लिया मैं रास्ते में। अब मेरा मन क्या कर रहा है, मैं कपड़े भी खरीद लूँ और केक भी खा लूँ, ठीक है। अब इतने मेरे मेरे मतलब क्या है कि मेरी इच्छाएँ जो है वो ज़्यादा है, वांट्स ज़्यादा है, मतलब इच्छा हज़ार है और पैसे कम है मेरे पास, ठीक है, मतलब इच्छाएं ज़्यादा है, मतलब चाहते हज़ार है और पैसे कम है मेरे पास, तो उन चाहतों को मैं किस तरह से पूरी कर सकता हूँ। मतलब अब सारी चाहतों को पूरी थोड़ी कर सकता हूँ, हज़ार रुपये में या तो कपड़े खरीदूंगा या तो केक खाऊंगा, तो अब उन दोनों में से किसको सिलेक्ट करता हूँ। तो इसी की स्टडी होती है इकोनॉमी के अंदर कि लोग जो है वो अपनी जो इच्छाएं हैं, मतलब हज़ार इच्छाओं में से कौन सी इच्छाओं को पूरी करते हैं अपने कम रिसोर्सेज के हिसाब से, ठीक है। मतलब पैसे अब कम है तो अब जैसे चाहते तो हम गाड़ी बंगला सब लेना चाहते हैं, लेकिन पैसे कम है तो इसकी वजह से क्या हम करते हैं कि हम गाड़ी बंगला ना लेकर सिर्फ एक छोटा सा घर ले लेते हैं, ठीक है। तो रिसोर्सेज कम होने की वजह से हम कौन से कौन से ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं, इसी की स्टडी करता है इकोनॉमिक, और इसलिए कहा जाता है कि economic is the science of choice, ठीक है। याद रखना कि पूछा जा सकता है कि economic is the science of choice. तो इकोनॉमिक एनालिसिस के अंदर इसी चीज़ की स्टडी की जाती है कि हमारे पास जो रिसोर्सेस है वो बहुत ज़्यादा कम है, तो इसके वजह से लोग जो है वो कौन से कौन से रिसोर्सेज को चॉइस करेंगे। मतलब दो ऑप्शन रहेगा तो दो में से किसको सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। जैसे आपके पास वड़ा पाव और समोसा का ऑप्शन रहेगा और आपके पास सिर्फ दस रुपये, तो आप किसको सिलेक्ट करते हो, तो इसी की स्टडी करता है इकोनॉमिक एनालिसिस के अंदर, ठीक है। अब देखो एक ब्रिटिश इकोनॉमिस्ट है जो यही कहते हैं, मतलब इसी से रिलेटेड बात कहते हैं कि इकोनॉमिक प्रॉब्लम जो है वो किससे जुड़ी हुई है। तो कहते हैं कि देखो जितने भी हमारे रिसोर्सेज है, मतलब जैसे हमारे पास पैसे हैं तो बहुत कम है हमारे पास, मतलब रिसोर्सेज हमारे पास कम है और उनके यूसेज बहुत है। मतलब क्या, जैसे हज़ार रुपये, तो हज़ार रुपये से मैं चाहूँ तो केक भी खरीद सकता हूँ और चाहूँ तो मैं कपड़े भी खरीद सकता हूँ। तो मेरी इच्छाएँ बहुत है, मतलब चाहते बहुत है और मैं उनको उन सबको एक साथ पूरे नहीं कर सकता। हज़ार रुपये में या तो कपड़े खरीदूंगा या तो केक खाऊंगा, ठीक है। तो दोनों तो मेरी इच्छा को पूरी कर सकते हैं, मतलब केक खाऊंगा तो उसमें भी मेरे को मज़ा आएगा और कपड़े खरीदूंगा तो उससे भी मेरे को खुशी मिलेगी, लेकिन मैं चाहता हूँ दोनों को पूरी करना। तो प्रॉब्लम यही रहता है इसके अंदर कि हम दोनों में से किसको चॉइस करते हैं, या तो कपड़े खरीदेंगे या तो मतलब केक खाएंगे, ठीक है। तो इसी की स्टडी होती है, हम इकोनॉमी के अंदर कहते हैं कि लोग जो है वो किस चीज़ को सिलेक्ट करते हैं, और जनरली लोग जो है वो उसी को सिलेक्ट करते हैं जिससे उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा सेटिस्फैक्शन मिल सके, मज़ा मिल सके। जैसे मान लो आपके पास दो ऑप्शन रहेगा, या तो मिठाई खा लो, मतलब मिठाई खा लो, या तो एक वड़ा पाव खा लो, ठीक है। अब दो ऑप्शन है, या तो मिठाई खाओ या तो वड़ा पाव खाओ। तो आप दोनों में से किसको सिलेक्ट करते हो कि मतलब अब आपके पास ऑप्शन आएगा तो आप उसी को सिलेक्ट करोगे जिससे आपको ज़्यादा मज़ा मिलेगा। मतलब क्या कि आपको लगता है कि मेरे को मिठाई खाने से ज़्यादा अच्छा लगेगा, मेरे को ज़्यादा मज़ा मिठाई खाने में आता है, तो आप मिठाई खा, खा लोगे, ठीक है। तो लोग जो होते हैं वो उसी चीज़ को चॉइस करते, सिलेक्ट करते हैं जिसके, जिससे मतलब उनको ज़्यादा से ज़्यादा सेटिस्फैक्शन मिल सके। मतलब थोड़ा से भी अगर ज़्यादा मिलेगा किसी चीज़ में तो उसी चीज़ को मतलब यूज़ करेंगे, चॉइस कर लेंगे, सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो ये इनका कहना था। सो देखो आगे लास्ट क्या लिखा है, ये देखो the subject matter of modern economics is generally divided into two parts, micro economic and macro economic. मतलब देखो हमारा ये जो इकोनॉमिक है इसको हमने दो, मतलब इसको दो हिस्सों में डिवाइड किया गया है। पहला जो है वो है माइक्रो इकोनॉमिक और दूसरा है मैक्रो इकोनॉमिक। आपने ट्वेल्थ में पढ़ा ही होगा, फर्स्ट चैप्टर ही था introduction to micro and macro economic. तो देखो ये जो माइक्रो एंड मैक्रो इकोनॉमिक है इसके अंदर हम लोग क्या क्या पढ़ते हैं तो अभी मैं आपको बताऊंगा, टेंशन मतलब डिटेल वे में समझेंगे इसको भी। माइक्रो इकोनॉमिक का मतलब देख लेते हैं क्या होता है, उसके बाद इसके जो पॉइंट्स है उसको समझ लेंगे। तो देखो माइक्रो इकोनॉमिक मतलब क्या, इकोनॉमिक मतलब क्या कि हमारे पास रिसोर्सेज जो है वो बहुत ज़्यादा कम होते हैं और उसके बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं, तो हम कौन से कौन से अपने वांट्स को सेटिस्फाई करते हैं उन कम रिसोर्सेज को, इसी की स्टडी होती है इकोनॉमिक के अंदर, ठीक है। तो अब माइक्रो इकोनॉमिक का मतलब क्या कि उसी को हम छोटे लेवल पर और करते हैं। मतलब क्या, अब मान लो एक आदमी है जो गाँव से अभी अभी आया है, गाँव से आज ही आया है, और फिर क्या हुआ कि अब देखो गांव से आया है तो उसके पास पैसे बहुत कम है, काम करने के लिए आया था तो गांव से आया है तो उसके पास सिर्फ दस ही हज़ार रुपये है, ठीक है, दस हज़ार गांव से लेके आया था, ठीक है। अब दस हज़ार रुपये गाँव से लेके आया था तो क्योंकि उसके पास सिर्फ दस ही हज़ार रुपये है और वो चाहता है क्या है कि अब मैं इधर आया हूँ तो थोड़ा घर वर में तो रहना ही पड़ेगा, किधर रहूँगा, अब रूम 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 लेना पड़ेगा। अब उसके पास सिर्फ दस ही हज़ार रुपये, तो दस हज़ार रुपये में वो घर तो खरीद नहीं सकता है, ठीक है। उसकी इच्छा है कि मैं घर घर खरीद लूँ, खुद का अपना घर हो, ऐसा सपना है उसका, इच्छा है, लेकिन क्योंकि क्योंकि उसके पास रिसोर्सेज कम है, मतलब पैसे कम है, तो इसके वजह से वो क्या कर सकता है, एक रेंट का रूम ले सकता है, ठीक है। तो इसी को हम माइक्रो इकोनॉमिक कहते हैं कि हम अब क्या हुआ देखो वो जो सिंगल एक आदमी था, इंडिविजुअल एक अकेला जो आदमी था, उसकी हम स्टडी कर रहे हैं कि वो जो आदमी है उसके पास रिसोर्सेज कम है, तो उन कम रिसोर्सेज में भी उसकी जो इच्छा है वो कैसे पूरी कर रहा है, मतलब वो रहना चाहता है घर के अंदर तो कैसे अपनी इच्छाओं को पूरी कर रहा है, इसकी हम स्टडी जब करते हैं तो इसी को हम माइक्रो इकोनॉमिक कहते हैं, ठीक है। तो अब देखो इसके पॉइंट देख लेते हैं कि देखो micro economic study the economic behaviour of individual decision making units such as consumer, resource owner, business firm and of small group of individuals units like industries and market. मतलब क्या है कि देखो माइक्रो इकोनॉमी के अंदर हम लोग ये देखते हैं कि कैसे जो लोग होते हैं, जैसे एक आदमी है तो वो अपने पैसे को किस तरह से इस्तेमाल कर रहा है, ठीक है। मतलब इकोनॉमिक जो बिहेवियर होता है, मतलब पैसे से रिलेटेड जो भी बिहेवियर है कि उसके पास मान लो हज़ार रुपये, तो वह उस हज़ार रुपये का वो किस तरह से इस्तेमाल करता है, ये सारी चीज़ें की स्टडी होती है माइक्रो इकोनॉमी के अंदर। अब ज़रूरी नहीं है कि इसके अंदर एक सिंगल आदमी की स्टडी हो, सकता है किसी कंपनी की पूरी हो, हो सकता है कि पूरी की जो मतलब ग्रुप हो किसी कंपनी की, एक दो ग्रुप हो कंपनी की, तो उसकी भी स्टडी हो सकती है। ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ एक सिंगल आदमी की स्टडी हो, यहाँ पर मतलब पूरी नेशन को छोड़कर उसके जितने भी टुकड़े रहेंगे, मतलब मान लो बड़े टुकड़े रहे चाहे छोटे टुकड़े रहे, टुकड़ों की हम स्टडी करते हैं, चाहे वो छोटा टुकड़ा हो या फिर बड़ा टुकड़ा हो, ठीक है। तो हो सकता है जैसा महाराष्ट्र का मान लो कोई कंपनी रहेगा तो उसकी भी हम स्टडी कर सकते हैं। अब देखो सेकंड पॉइंट क्या कहता है, in this connection micro economic examine the behaviour of the industry with regarded to determination of its product price, output and employment. मतलब क्या है, जैसे मान लो एक कंपनी है, ठीक है, और हर एक कंपनी का ही मान लो कि देखो हर एक कंपनी जो होती है ना वो अपना जो अकाउंट है वो पब्लिश करती है हर एक महीने गवर्नमेंट को दिखाने के लिए कि हमारा ये मतलब महीने भर में इतना खर्चा पानी हुआ है, और शेयर होल्डर्स को भी दिखाने के लिए कि हमारा प्रॉफिट हुआ है इस महीने या फिर लॉस हुआ है, सारी चीज़ें दिखाने के लिए, ठीक है। तो गवर्नमेंट जो होती है दिखाना पड़ता है गवर्नमेंट को, क्योंकि गवर्नमेंट को टैक्स लेना रहता है कि तुम्हारा कितना रेवेन्यू जनरेट हुआ है, उस हिसाब से टैक्स भी लेना रहता है। तो देखो गवर्नमेंट जो है सबसे पहले जो गवर्नमेंट का नज़र जाता है वो होता है सेल्स के ऊपर कि कितना प्रोडक्ट बिक गया है, मतलब क्या, और सेल्स से ये क्या पता चलता है कि लोगों में इस प्रोडक्ट की कितनी डिमांड है, मतलब कितने लोग जो है इस प्रोडक्ट को खरीद रहे हैं, ये समझ आता है सेल्स से। और उसी के साथ में वो ये भी देखती है कि प्रोडक्ट की प्राइस कितनी है, मतलब पर प्रोडक्ट वो कितने रुपए में बेचते हैं, ये सारी चीज़ों को देखते हैं कि कितना आउटपुट जनरेट हुआ था, कितने प्रोडक्ट लाए थे, कितना रॉ मटेरियल आया था, ये सारी चीज़ों को देखकर उन्हें ये समझ आता है कि मतलब ये जो कंपनी है वो कितने प्रोडक्ट जो है प्रोडक्ट जो है कितने प्राइस में बेच रही है, कितने आउटपुट बेच रही है, कितना मतलब डिमांड है लोगों के अंदर इस प्रोडक्ट का, कितने एम्प्लॉयमेंट दे रही है, कितने वर्कर्स इस कंपनी में काम करते हैं, इस सारी चीज़ों की स्टडी जो है वो करता है माइक्रो इकोनॉमिक के अंदर। तो वो लास्ट पॉइंट क्या लिखा है, तो लास्ट पॉइंट सेम लिखा है, उसी को थोड़ा सा एक्सटेंड करके लिखा है कि देखो कि जैसे मैंने अभी बताया कि जो गवर्नमेंट है, अब मान लो किसी कंपनी का वो अगर देख रही है, अकाउंट देख रही है कि बताओ साल भर में तुम्हारा कितना हिसाब किताब हुआ है, कितने तुमने मतलब प्रोडक्ट्स बेचे, कितने सेल्स कितने सेल्स तुमने किए, तो इस सारी चीज़ों को मतलब देखता है, चेकिंग करता है। तो इसी के बारे में है कि देखो माइक्रो इकोनॉमी के अंदर हम लोग यही देखते हैं कि प्रोडक्ट जो है वो कितने रुपए में बेच रहे हो कंपनी, कि मतलब अब अकाउंट में दिखेगा ही कि जैसे मान लो एक लाख का सेल हुआ है तो एक प्रोडक्ट कितने रुपए का है, तो वहाँ पे दिखेगा सौ प्रोडक्ट बिके हुए, मतलब क्या कि एक जो प्रोडक्ट है वो एक हज़ार रुपये का है, मतलब एक मान लो शर्ट जो है एक हज़ार रुपये में बेच रहे हो वो कंपनी। तो इस तरह का मतलब हम लोग एनालिसिस करते समझते हैं कि ये जो कंपनी है वो कितने रुपए में प्रोडक्ट बेच रही है, अपने जो फैक्टर्स है, फैक्टर मतलब क्या जो अभी मैंने बताया लैंड, लेबर, कैपिटल, उन लोगों को कितना उनका जो रिटर्न है वो दे रही है, मतलब लैंड को मान लो भाड़ा देना पड़ेगा और लेबर जो रहेगा उसको वेजेस देने पड़ेंगे, और जो हमारा कैपिटल है उसमें इंटरेस्ट देना पड़ता है। मतलब जैसे मान लो लोन लिया है कंपनी से या फिर आपके शेयर होल्डर्स ने लोन डाला है, मतलब शेयर होल्डर्स ने इन्वेस्ट किया तो उनको इंटरेस्ट भी देना पड़ता है। तो वो सारी चीज़ें है जो है वो किस तरह से उन्हें रिटर्न्स मिल रही है, ये सारी चीज़ों की स्टडी जो है वो माइक्रो इकोनॉमी के अंदर होती है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर मैक्रो इकोनॉमी को भी अब समझ लेते हैं कि मैक्रो इकोनॉमी क्या होता है। तो देखो मैक्रो इकोनॉमी का मतलब भी वही होता है कि अब देखो जैसे हम एक एक सिंगल इंडस्ट्री के पढ़ रहे थे, तो अब मानो उस सबको हम कलेक्ट करके एक पूरा नेशन बनाकर नेशन की स्टडी करेंगे। अब जैसे मान लो आपका बुक है, तो हम बुक की एक एक पहले चैप्टर पढ़ रहे थे, ठीक है, कि बुक का एक एक चैप्टर पढ़ रहे थे, और अब पूरे बुक को ही हम बोल रहे हैं कि इस बुक के अंदर पूरा क्या क्या लिखा हुआ है, ठीक है। तो मैक्रो इकोनॉमी के अंदर हम ओवरव्यू बेसिकली देते हैं कि इस पूरे बुक के अंदर क्या क्या चीज़ें ली गई होती है। और देखोगे तो मैक्रो इकोनॉमी के अंदर ज़्यादातर एस्टिमेट ही रहते हैं, क्योंकि हर एक इन्फॉर्मेशन तो मिल नहीं पाती है। अब मान लो कोई बहुत ज़्यादा छोटी कंपनी रहेगी तो वहाँ से थोड़ी मिलेगा डाटा कि हाँ भाई यहाँ से कितना कितने सेल्स हो रहे हैं, कितने क्या हो रहे हैं। अब देखो यहाँ पर पॉइंट्स देख लेते हैं। The study of functioning of an economy as a whole, it studies aggregate or collective behavior of a society in connection with economic choices. मतलब क्या, ये भी नॉर्मल जैसा हमने इकोनॉमिक पढ़ा कि मतलब माइक्रो इकोनॉमिक पढ़ा कि लोग जो होते हैं उनके पास क्योंकि रिसोर्सेज कम है तो अपने लोग जो लोग हैं वो कौन से कौन से वांट्स को सेटिस्फाई करते हैं, वो भी मतलब माइक्रो इकोनॉमी भी इसी की स्टडी करता है, मैक्रो इकोनॉमी भी। फ़र्क इतना रहता है कि वो सिंगल की स्टडी कर रहा था, जैसे मैंने बोला कि अब एक आदमी आया था गाँव से, उसकी स्टडी वो कर रहा था, एक अकेले के पीछे पड़ा था, तो यही अकेले के पीछे नहीं पड़ता, ये सबको लेकर चलता है, मतलब सबको एक साथ स्टडी करता है। मतलब मान लो स्कूल है तो हम पहले स्कूल के एक बच्चे के बारे में पूछ रहे थे तू बता कैसा है, तो अब हम क्या कर रहे हैं पूरे स्कूल के बारे में भी पूछ रहे हैं कि तुम तुम्हारा जो स्कूल है वो कैसा है, ठीक है। तो मैक्रो इकोनॉमी के अंदर हम पूरे मतलब नेशन के बारे में देखते हैं कि नेशन की जो इकोनॉमी है वो किस तरह से चल रही है, नेशन के अंदर कितनी इनकम जनरेट हो रही है, वो सारी चीज़ें होती है, ठीक है। तो एग्रीगेट का मतलब होता है टोटल कलेक्टिव, मतलब सबको मिला जुला कर हम सबकी स्टडी करते हैं। अब देखो the main areas of study include national income, aggregate demand and supply, employment level, inflation, recession, international trade. ये सारी चीज़ें मतलब मेन एरिया है कुछ जहाँ पे मैक्रो इकोनॉमी की स्टडी की जाती है। जैसे कि देखो मैक्रो इकोनॉमी मतलब क्या है कि सबको मिला जुला कर, मतलब जैसे कि अब नेशनल इनकम है कि हमारी कंट्री इंडिया जो है वो कितना ज़्यादा, मतलब हमारा भारत देश कितना जो है वो साल भर में पैसे कमा रहा है, कितना रेवेन्यू जनरेट हो रहा है, फिर कितना डिमांड एंड सप्लाई की इंडिया के अंदर कितने लोग को क्या क्या प्रोडक्ट्स चाहिए रहते हैं और कितने सप्लाई हो रहे हैं, वो सारी चीज़ें, कितना एम्प्लॉयमेंट लेवल है कि कितने लोगों को काम मिल रहा है, कितने लोगों को काम नहीं मिल रहा है, अनएम्प्लॉयमेंट कितना, ये सारी भी चीज़ें इसी के अंदर आती है। इन्फ्लेशन, रिसेशन, इन्फ्लेशन मतलब क्या कि महंगाई कितनी बढ़ रही है या फिर सस्ती कितनी हो रही है, वो सारी चीज़ें, और इंटरनेशनल ट्रेड, ये सारी जो चीज़ें हैं वो मैक्रो इकोनॉमी के अंदर आती है। अब देखो सेकंड पॉइंट क्या लिखा है कि micro economic analysis is extremely useful in formulating of economic policies by the government and monetary authorities. मतलब क्या है, जैसे अब गवर्नमेंट है, अब गवर्नमेंट को मान लो मालूम पड़ गया कि इंडिया के जो लोग हैं अब वो अमीर हो चुके हैं, मतलब क्या है एम्प्लॉयमेंट लेवल बहुत बढ़ चुका है, लोग जो है इनकम बहुत ज़्यादा हो रही है, लोगों की नेशनल इनकम काफ़ी ज़्यादा आ रही है, जिससे पता चल रहा है कि चलो लोग जो है काफ़ी अमीर हो गए। तो अब इससे कुछ मॉनेटरी अगर इकोनॉमिक पॉलिसी लानी रहेगी कि चलो अब लोगों को ज़्यादा ज़्यादा टैक्स देना है या फिर और ऐसी कोई रिलेटेड पॉलिसी इकोनॉमी से रिलेटेड, तो वो सारी चीज़ें काफ़ी अच्छे से ली जा सकती है मैक्रो इकोनॉमी की मदद से, क्योंकि ये टोटल का बताता है कि टोटल जो इंडिया है हमारी वहाँ पर कितने लोग जो है वो अनएम्प्लॉयड है, कितने लोग एम्प्लॉयड है, ये सारी चीज़ें जो इन्फॉर्मेशन है वो मैक्रो इकोनॉमिक हमें देता है, ठीक है। माइक्रो में ये पता चलता है कि अकेला आदमी अनएम्प्लॉयड है कि नहीं है, वो सारी चीज़ें पता चलती है। मैक्रो बेसिकली माइक्रो जो है वो वो सब पे ध्यान ही नहीं देता, वो सिर्फ डिमांड एंड सप्लाई पे ध्यान देता है कि कौन सा प्रोडक्ट कितने रुपए में कौन बेच रहा है, वो सारी चीज़ें को पीछे पड़ा रहता है माइक्रो। और मैक्रो सारी चीज़ों को देखता है वो, ठीक है। मान लो मैक्रो जो है वो पूरे घर को देखता है और माइक्रो सिर्फ अपने ऊपर देखता है, छोटी मोटी चीज़ों को ध्यान देता है, ठीक है। अब देखो business firm use micro economic data and analysis to formulate present and future business policies. Forecasting of future trends is an important part of applied micro economic. मतलब क्या, देखो जो बिजनेसेस होते हैं, जैसे कोई कंपनी है मानो, तो वो माइक्रो इकोनॉमिक के डाटा का इस्तेमाल कर सकती है। मतलब कि अब मालूम पड़ा है मानो कि लोग जो है इंडिया के अंदर अब वो काफ़ी अमीर हो गए, ठीक है, मतलब अब अमीर हो गए तो इससे क्या पता चलता है अब लोग के पास पैसा ज़्यादा है। पैसा ज़्यादा है मतलब क्या है कि अब लोग जो है वो कोई भी चीज़ को खरीद सकते हैं, महंगी महंगी चीज़ों को खरीद सकते हैं, और अगर महंगी चीज़ों को खरीद सकते हैं तो मतलब क्वालिटी प्रोडक्ट चाहिए, ना कि क्वान्टिटी।
तो मतलब बेसिकली इसका इस्तेमाल करके लोगों को समझ आएगा, बिजनेस वालों को समझ आएगा कि हमको किस तरह का प्रोडक्ट बनाना है जिसकी वजह से ज़्यादा से ज़्यादा देंगे, ठीक है। और ये भी समझ आएगा कि मानो कि अब मान लो, मान लो कि पता चल रहा है कि डि-, मतलब जैसे क्योंकि देखो माइक्रो इकोनॉमी ये भी बताता है कि पूरे कंट्री के अंदर किस चीज़ की डिमांड बहुत ज़्यादा है और किस चीज़ की डिमांड बहुत ज़्यादा कम है। अब उससे अगर मानो मालूम पड़ गया कि इंडिया के अंदर चाय की बहुत ज़्यादा डिमांड है, सब लोग चाय पीते हैं, ठीक है, और अगर उसकी सप्लाई बहुत कम हुई, अगर मानो कल को सप्लाई जो है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाए और किसी को मालूम पड़ गया कि अरे ये क्या इंडिया के अंदर तो सप्लाई बहुत कम है चाय की, ठीक है, आपने देख चेक किया और पता चला, अब इससे आप क्या कर सकते हो, आप अपना चाय का खोल सकते हो बिजनेस, जिसकी वजह से क्या होगा, अब डिमांड बहुत है और सप्लाई कम है, तो आप ही इकलौते चाय बेच रहे हो तो सब बताओ आपसे चाय कर देंगे, तो इतनी ज़्यादा लोग हैं तो इतने ज़्यादा चाय बिकेंगे तो कितना ज़्यादा आपका फ़ायदा होगा। तो मैक्रो इकोनॉमिक जो है वो बिजनेस फॉर्म भी इस्तेमाल करते हैं अपने फ़ायदे के लिए, ताकि उनका मतलब बेसिकली जो भी बिजनेस के अंदर पॉलिसीज चेंज करनी रहेगी वो कर सके, और जिससे जैसे भी मतलब उनको लगता है कि ये सारी चेंजेस करने की ज़रूरत है वो कर पाएंगे माइक्रो इकोनॉमिक के डाटा की मदद से। सो मे बी आपको सारी चीज़ें समझ आ गई होगी मैक्रो और माइक्रो इकोनॉमिक क्या होता है। फिर भी अगर आपको डाउट होता है कि मैक्रो क्या है या फिर माइक्रो में अगर आपको लगता है कि नहीं इसका मतलब क्या है, तो आप लोग कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हो, आपको थोड़ा वो डाउट होगा कुछ तो। एंड हमारा जो नेक्स्ट लेक्चर है वो कल आने वाला है जल्दी। वीडियो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दो कि जैसे ही वो वीडियो आ जाएगी आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाएगी। और यहाँ पर आपको business economics की भी प्लेलिस्ट और बि-, जो बिजनेस कम्युनिकेशन है दोनों की प्लेलिस्ट आ चुकी होगी, और फाउंडेशन कोर्स की भी हमारे चैनल पर वीडियोस आ रही है डेली की। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक कर देना अगर वीडियो पसंद आई होगी तो, एंड कमेंट सेक्शन करके बताना अगर वीडियो समझ आ गई है, डिटेल में अच्छे से समझ आ गई है तो कमेंट सेक्शन करके बता दो कि समझ आ गई है, और नहीं समझ आई है तो बता देना फिर क्या नहीं समझ आया, सारी चीज़ें बता देना। So thanks for watching my video, हम अपने नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे।